अस्सलाम वालेकुम। आज की मैंने कुछ कुकिंग वीडियो लेकर के नहीं आई हूँ। आज हम मॉर्निंग से इवनिंग तक का वीडियो लेकर के आए हैं। तो चलिए आज हम घर की साफ़ सफ़ाई कर लेते हैं और कल बर्थडे थे तो बहुत ही ज़्यादा घर में सामान वगैरह जो भी है फैल गया है तो हम आज इसे क्लीन करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक बेडरूम का बिस्तर चेंज कर लेते हैं। केक वगैरह बहुत सारा लगा करके पूरे बिस्तर में ही लगा दिया था बच्चों लोग ने। तो हम कैसे अपनी पूरी दिन अपनी रूटीन आज आपके साथ शेयर करेंगे और मैं पूरे दिन किन किन काम करती हूँ और मैं कैसे बिज़ी रहती हूँ। तो अभी बच्चे नहीं हैं घर में, सब बाहर गए हैं। तो मैं सोची हूँ क्यों ना आज हम मॉर्निंग से इवनिंग तक की रूटीन आपके साथ शेयर करूँ। तो देखिए हमारी फ़र्स्ट वाली रूम है जिसमें मेरे बच्चे लोग रहते हैं तो मैं उन्हें सबसे पहले क्लीन कर लेती हूँ क्योंकि वो थोड़ी देर बाद आ जाएँगे, सब नीचे गए हैं। उसके बाद आ जाएँगे तो ये रूम खाली हो जाएगा तो इसमें बच्चे लोग फिर से खेलना शुरू कर देंगे। तो हम इसे अच्छे से पहले क्लीन कर लेते हैं। तो सबसे पहले सुबह की रूटीन यही होती है जो सुबह उठना है और सबसे पहले बच्चे को रूम में बहुत सारे खिलौने वगैरह फैले हुए रहते हैं, कारपेट वगैरह सबको समेट देते हैं। बिस्तर अभी ठंडी का मौसम है तो बहुत सारा ही रूम फैला देते हैं बच्चों। तो सबसे पहले हम उनके रूम को क्लीनिंग करेंगे, उसके बाद चलते हैं हम हॉल में। तो आज हमारी पूरे दिन की रूटीन मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। हमारी रूटीन और मेरी वीडियो आपको कैसी लगेगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और बहुत ही मेहनत कर रही हूँ तो ज़रूर आप लोग मुझे इसका फल ज़रूर देंगे, उम्मीद करती हूँ आप लोगों से। तो ये हमारी मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। तो देखिए मैं जा रही हूँ, हॉल में आ गई हूँ और हॉल में मैंने इस टाइप से कुछ एक सिंगल बेड रखी हूँ जिसमें बच्चे खेलते रहते हैं। और मैंने कारपेट यहाँ से उठा करके रूम में ले जा कर के बिछा दी थी। तो ये हम चादर चेंज करते हैं क्योंकि इस पर भी बहुत सारे केक वगैरह लगाए हुए हैं तो सब में चींटियाँ आ जाती है। और इस पर भी हम एक बेडशीट बिछा देंगे और इसे भी हम क्लीन करेंगे ये वाली हॉल को। और आज बहुत सारा कपड़ा भी हो गया है एक ही साथ क्योंकि पांच पांच बेडशीट हो गया है और सब बहुत सारा कपड़ा भी है, तो वो सब आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो दिन भर एक हाउसवाइफ क्या करती है और कितना बिज़ी रहती है, उसके बावजूद आप सभी के साथ वीडियो रेसिपी शेयर करते हैं, फिर भी आप लोग सपोर्ट नहीं करते हैं। तो ये देखिए हमारी हॉल भी क्लीनिंग हो रही है, तो हम हॉल में भी झाड़ू लगा लेते हैं।
साथ ही साथ सुबह का बहुत सारा काम हो जाता है। इधर जूता वगैरह बच्चों का है और कुछ सामान वगैरह। देखिए, सब फैला हुआ रहता है तो मॉर्निंग में बहुत सारे काम हो जाते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारी वीडियो को ज़रूर वॉच किया करें। और अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए हमारी हॉल भी क्लीन हो रही है। इसी तरह से हमारी हॉल पूरी तरह से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद चलते हैं हम गली में, क्योंकि ये घर जो है ना हमारी रूम है, बहुत ही बड़े हैं। एक बेडरूम है, इस रूम में मैं हॉल में आई हूँ तो हॉल भी काफ़ी बड़े हैं। तो क्लीनिंग करने में एक से डेढ़ घंटा लग जाता है, सारे चीज़ों को हटाना, क्लीन करना, छोटे छोटे बच्चे हैं समेटना, तो एक से डेढ़ घंटे लग जाते हैं। और आप सभी को पता ही होगा, मैं अकेली ही हूँ और हमारे घर में तीन तीन बच्चे हैं। तो देखिए मैंने अच्छे से पूरी तरह से क्लीन कर रही हूँ और सामने हमारी मशीन रखी हुई है। तो हाँ जी, मैं सिलाई भी करती हूँ। देखिए इतना सारा एक साथ कचरे निकलते हैं और क्लीन होने के बाद बहुत अच्छा लगता है। तो ये हमारी दूसरे रूम में, बेडरूम में जाने की रास्ता है हॉल से। तो गली है ये, उसके बाद हम दूसरे वाले, तीसरे वाले रूम में जाएंगे। एक रूम से मैंने झाड़ू लगा करके मैं निकल गई हूँ। ये हॉल से हम डायरेक्ट जा रहे हैं किचन। इसके बाद हम दूसरी और तीसरी वाली बेडरूम में जाएंगे। तो यहाँ से पूरी क्लीन कर लेते हैं। वीडियो पूरा देखिएगा, बहुत अच्छा लगेगा और पसंद आएगा आप सभी को, उम्मीद करती हूँ। और देखिए इतना सारा कचरा, बहुत सारा कचरा हो गया था। तो हाँ, इसी तरह रोज़ की रूटीन है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। सब हर हाउस वाइफ को बोलना चाहती हूँ, हर हाउस वाइफ सुबह सुबह मॉर्निंग में ऐसे ही काम करते हैं और मॉर्निंग से लेकर के इवनिंग तक बहुत ही ज़्यादा काम होते हैं और हर लेडीज़ का बहुत ही परेशानी से दिन गुजरता है। ये नहीं है जो हफ्ते में एक दो दिन ही काम करना पड़ता है, ये डेली का व्लॉग रहता है और डेली ये शूटिंग करना पड़ता है। डेली एवरी डे रोज़ का ये काम होता है। झाड़ू लगाना, पोछा लगाना, कपड़ा धोना, ये रोज़ का रूटीन होता है। शायद ही कभी ऐसा होता होगा जिस दिन मन नहीं किया कपड़ा धोने का, कभी झाड़ू झाड़ू तो लगाना ही है, पोछा नहीं लगाने का मन किया, तो ऐसा होता है कभी-कभी, वरना रोज़ ही लगाना पड़ता है।
तो ये हमारी किचन है तो किचन हमारी कुछ ओपन है क्योंकि उसमें कुछ गेट वगैरह नहीं दिया गया है, दरवाज़ा तो ओपन है पूरी तरह से। हॉल से आपको मैं हमारी किचन पूरी ऑलरेडी ऐसे ही दिखेगी। तो हम किचन को भी सफ़ाई कर लिए हैं। अब चलते हैं हम तीसरी वाली बेडरूम में। तो ये हमारी तीसरी वाली बेडरूम है जिसे हम अभी क्लीन करेंगे। तो दिखाते हैं हम आपको। इस वाले बेडरूम में भी बहुत सारे कचरे हैं। तो इस साइड में मैंने इस रूम में कचरे इसलिए लेकर के आई हूँ क्योंकि इस रूम के साइड में, जस्ट साइड में एक बालकनी है तो वहीं पे हमारी डस्टबिन रहती है। कचरा मैं वहीं रखती हूँ क्योंकि यहाँ इधर रखेंगे तो बच्चे छींट देते हैं और फेंक देते हैं तो इसीलिए मैं रूम के साइड बालकनी में ही रखती हूँ। तो देखिए ये हमारी एक बेडरूम है जिसे पूरी तरह से देख सकते हैं, फैली हुई है। हम इसे क्लीन कर लेते हैं। इसकी चादर चेंज नहीं करेंगे क्योंकि एक साथ बहुत सारा बिस्तर हो जाएगा धोना। तो इसे सिर्फ़ हम अच्छे से झाड़ लेते हैं ताकि जो भी कचरा वगैरह होगा इसे क्लीन हो जाएँगे और इसे हम इसी को ऊपर डाल देंगे। तो देखिए हमारी ये चादर अच्छे से झाड़ करके मैंने बिछा दी इसे। इस रूम में मैं कुछ ज़्यादा सामान नहीं रखी हूँ, बस एक बेडरूम है, एक बेड मैंने रखी हूँ और एक ड्रेसिंग। मैं ज़्यादा सामान रखती नहीं हूँ क्योंकि मुझे खाली खाली रूम पसंद है और इस सब पे बहुत सारा डस्ट आ जाते हैं तो इसे भी क्लीन कर लेते हैं। तो देखिए पूरी तरह से हमारी रूम क्लीन हो गई है और देखिए कितना सारा कपड़ा है तो ये सारे हमारे कपड़ों को वॉश करना है। तो चलिए हम इसे मशीन में लगा देते हैं जब तक के लिए। जब तक कपड़ा धो लेंगे इधर हम दूसरी काम कर लेंगे। तो सारे कपड़े को हम चेक कर लेते हैं। बच्चों का कपड़ा है तो उसे हम चेक करके और सीधी कर करके हम कपड़े को डाल देंगे। तो मशीन धुलता रहेगा जब तक। रंगीन कपड़ा को अलग कर लेंगे और जो रंगीन ना हो उसे अलग करेंगे। तो चलते हैं हम इधर बेसिन वगैरह हम धो लेते हैं जब तक। तो देखिए ये हमारी बेसिन है तो हम इसे धो लेते हैं। वॉश, वॉशिंग है तो हम इसे अच्छे से रोज़ क्लीन करते हैं वॉश बेसिन को। तो इसे क्लीन करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, फिर भी रोज़ कर लेना अच्छा रहता है, क्लीन रहता है। अगर हम एक दो दिन नहीं करते हैं तो ज़्यादा गंदी हो जाती है। रोज़ रोज़ धो देने से क्या होता है ना, अच्छे से क्लीन रहती है और सफाई भी रहती है, अच्छा भी लगता है। तो रोज़ ही क्लीन कर कीजिए। तो ये देखिए हमारी वॉश बेसिन हो गई अच्छे से क्लीन।
देखिए हमारी वॉश बेसिन क्लीन हो गई है और क्लीन होने के बाद बहुत अच्छे लगते हैं। तो जब भी ब्रश कीजिए तो हम क्लीन कर लेते हैं, जब भी नहाने जाते हैं तो अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। तो इधर मैं किचन में भी आ गई हूँ और किचन में भी मैं थोड़ी सी खाना पका ले रही हूँ क्योंकि एक साथ साथ में खाना भी बनाना पड़ता है। तो आज मैं कोई रेसिपी आज मैं कोई रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ। तो आज हम बनाएँगे सादा चावल है, दाल चावल आज हम बनाने वाले हैं। तो मैं दाल बना रही हूँ। तो मैंने सबसे पहले आधा प्याज कट के रखी हूँ, दो से तीन हरी मिर्चा और हल्दी रखेंगे। तो ऑलमोस्ट सबको पता ही है दाल में क्या क्या डाले जाते हैं, फिर भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि आज मैं कुकिंग शेयर नहीं कर रही हूँ तो आज मैं सोची यही शेयर कर देती हूँ। रूटीन के साथ मैंने मसूर की दाल ली हूँ और इसे अच्छे से पहले वॉश कर लेंगे और इसे डालेंगे और साथ में मैं इसमें नमक भी ऐड कर दूँगी और थोड़ी सी ऑयल, ताकि कुकर में जब सीटी देते हैं ना तो ऊपर भी बहुत सारे दाल फैल जाते हैं। और साथ में मैं चार आलू ली हूँ इसे अच्छे से धो करके और इसी में हम इसे चट, आलू का भरता बोलिए या चटनी बोलिए, अब जो भी बोलिए मैं उसे बनाने वाली हूँ। तो आज सिंपल सी खाना बनेगी हमारी और ऑलरेडी चावल हमारी बन गई है। देखिए तो मैंने एक तरफ चावल और एक तरफ दाल मैंने बनाई थी। तो हमारी चावल दाल बन के रेडी हो गई है। इस तरफ मैं जल्दी से पोछे लगा लेती हूँ। तो देखिए मैं पोछे पूरी तरह से लगा करके तो फिर मैं आपसे मिलती हूँ। रूम को क्लीन करने में बहुत टाइम लगता है और साथ में क्लीन के साथ साथ बच्चों को संभालना, खाना बनाना, तो हमारी कपड़ा जब तक धुल रही है तब तक मैं क्या करती हूँ, इधर सब क्लीन कर लेते हैं। तो मैंने किचन और बेडरूम इधर क्लीन करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो हमारी रूम हो गई है क्लीन और मैं अभी नहाने जा रही हूँ तो साथ में मैं बाथरूम वगैरह धो लेती हूँ। उसके बाद मैं नहा करके तो फिर मैं आपसे मिलूँगी। देखिए इस तरह से ये हमारी फुल रूटीन है, पूरे दिन की रूटीन थी। तो चलिए मैं नहाने के बाद मिलती हूँ। तो देखिए हमारी रूम पूरी तरह से क्लीन हो गई है, बच्चे घर में मस्ती हो रही है और हमारी कपड़ा वगैरह सारी धुल गई है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना ना भूलिएगा। और देखिए हमारी इधर कपड़े भी धुल गई है क्योंकि बहुत सारे कपड़े थे तो मैंने तीन बार कपड़े को धोई हूँ। और देखिए हमारी इधर खाना भी बन गई है।
और इधर आलू की भरता। और साथ में लेंगे अचार, पापड़, अंडा। और हमारे देखिए मैं ट्राईपोड की दिखा रही हूँ कहाँ कहाँ टूट गई है, मैं सब तरफ़ बाँध करके रखी हूँ। उसके बाद मैं वीडियो शूट करती हूँ। और ये है पानी फल, आप इसे क्या बोलते हैं? सिंघाड़ा भी इसे बोला जाता है। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा आप लोग इसे क्या बोलते हैं। आज हमारी पूरे दिन की रूटीन आप सभी के साथ शेयर की हूँ। कैसी लगी हमारी वीडियो? कमेंट में बताना ना भूलें।